Hello everyone and welcome to PW Only IS दोस्तों इस chapter में पुराने वाले NCRT में एक बहुत ही शानदार लाइन लिखी है वो लाइन है कि The literate of 21st centuries are not those who cannot read or write but are those who cannot learn, relearn and unlearn बहुत ही बड़ी बात है और मुझे personally बहुत ही जादा पसंद है ये लाइन सच में आज वो बात नहीं है आज हमने अभी तक इस geography या human geography के portion में हमने क्या पढ़ा भई हमने primary activities के बारे में बात किया हमने secondary activities के बारे में बात किया इन सब तरीके से आपको समझ में आ रहा है कि जैसे जैसे हमारी activities की degree बढ़ती जा रही है पहले primary फिर secondary और आज हम लोग tertiary पढ़ेंगे इन सभी जगहों पर हम लोग का जो proficiency है जो knowledge है जो skill है वो धीरे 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 increase करता जा रहा है और आपको आज का ये chapter पढ़के realize भी हो जाएगा आज के इस chapter में हम लोग अपना chapter number 7 cover करेंगे मेरे NCRT के हिसाब से आपकी NCRT के हिसाब से शायद ये chapter 6 होगा chapter 4 में एक छोटा सा development human development का जो chapter था वो शायद मेरे में extra दिया हुआ था वो मैंने बिल्कुल latest sources के साब से आपको पढ़ा दिया है फिलाल मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अभी तक जो हम लोग के मन में एक services के नाम से सर्विसेस के नाम से एक misconception बना हुआ है उसको सबसे पहले clear करता हूँ मैं भाई आज का board थोड़ा छोटा है मेरा है हो सकता है कि आपको realize हो ना हूँ बट पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है मुझे ये काफी छोटा मैं लिख रहा हूँ तो मुझे लग रहा है खतम हो जाएगा तुरंत के तुरंत ही ठीक है कोई बाद नहीं तो मैं आपको बताता हूँ कि ये myth क्या है ये myth देखो बच्चों skills के नाम पर जब भी हम लोग देखते है ना हम लोग को लगता है कि यार शर्विस जया रोल नहीं दिखता है और यहीं पर hardware करते हैं भॉव washer reader चीजे यह तो goods है, यह tertiary में नहीं आएगा, यही तो बोलोगे आप, लेकिन जरा इस बात को समझो कि इसको खरीदने जाओगे कहां पर, कहां जाओगे, किसी retail shop पर जाओगे, एक ही पेंतु चाहिए खुद के इस्तेमाल के लिए, यह retail shop क्या है, यह retail shop actual में आपके लिए tertiary activity का काम कर है, अब सोचो कि, अगर हमें यह retail shops ना मिलते, तो हमें लगता सोख के उड़ते हैं, ओह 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 ब्रेश खतम है, मेरा toothbrush खतम है, toothpaste भी नहीं है, आज तो यार हिंदुस्तान लिवर कंपनी जाना पड़ेगा अपने को, कितना बज़ गया भई, ओह दो घंटे का रास्ता है यह हिंदुस्तान लिवर कंपनी ही नहीं है, इन फैक्ट आप किसी भी कंपनी का ले लो, उसके कंपनी में जाके आप toothpaste, toothbrush थोड़ी ना खरीतते हो, फिर थोड़ा से लगा अरे यार नाश्ता बनाने के लिए यार दूद चाहिए, दूद चाहिए चलो, अगर आप गाउं से बि कार से जाओं या स्कूटी से चला जाओं, क्या करोगे बताओ, ऐसे दुविधाएं आएंगे कि नहीं, ये सारी goods ही तो हैं, लेकिन actual में ये मिलते कैसे हैं हमें, ये मिलते हैं हमें retail shop से, retail shop क्या है अपने आपने एक tertiary activities है, तो tertiary activities हमेशा और हमेशा सिर्फ और सिर्फ services से related नहीं होती हैं, ये हमेशा trades and services से related होती हैं, ठीक है, तो आज के time पर जब हम लोग trade पढ़ेंगे, तो trade जो है, वो trade जो है, वो आपके दोनों portion से हो सकता है, ये trade आपका goods का भी हो सकता है, और ये trade आपके services का भी हो सकता है, तो अब ये आपके उपर है, कि आप इसको कैसे, स थोड़ी सही बन रही थी ठीक है आज के टॉपिक को अगर मैं लिखता हूँ तो आपका चाप्टर नंबर सेवन है चाप्टर सेवन है यह है आपका टर्शेरी and quaternary activities I hope आप इन दोनों ही टर्म से अभी तक भली भाती परशित थे लेकिन I know कि आपको आज के टाइम पर जब यह चाप्टर आप पढ़के खतम करोगे तो आपको बहुत सारे नए इंसाइट्स मिलेंगे नए तरीके सा सोचने का मौका मिलेगा तो इस शाप्टर में मोटा मोटा सबसे पहले हम लोग यही समझते हैं कि भाई देखो basics क्या है मतलब basics understanding यह जो हम बात कर रहे हैं यह tertiary activities क्या होते हैं basics of tertiary activities इसके बाद हम लोग tertiary activities के types के बारे में पढ़ेंगे types of tertiary activities types of tertiary activities में मोटे मोटे ऐसे तीन चार टाइपस हैं सबसे पहला है trade and commerce दूसरा आप अगर देखोगे तो दूसरा आपको मिलेगा transport एक मिलेगा आपको communication और एक और बचता है आपका communication के बाद आपका एक और बचता है और यह है आपका services जिसकी बारे में हम लोग हमेशा बात करते हैं और हमें लगता है कि सिर्फ यही और यही tertiary activity है लेकिन उसके अलावा यह तीन बड़े sectors अभी आज आपको बढ़ा चलेंगे इसके बाद हम लोग यह देखने कोशिश करते हैं कि भाई इस पूरे portion में involved कौन कौन है people involved in tertiary activities और इसके बाद हम लोग कुछ portion पढ़ेंगे अपने quaternary activities का और कुछ portion पढ़ेंगे हम लोग quenary activities का यह जो quenary activities है quaternary activities है या फिर quenary activities है यह सारे के सारे service sector ही है in fact you service sector अपने आप में बहुत tipos है इस supporterository activities भी आ जाती है इसके अंदर में quaternary activities भी आ जाती है और अपनी quenary activities भी आ सकती है तो हम सबसे मूटे-मूटे तोर पर क्या पढ़ रहें भाई आज हम अपने सबसे मोटे-मोटे तोर पर पढ़ रहे हैं Service Sector बात समझ में आई क्या समझ में आ गई है तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं अपने Basics से Basics में बहुत सारे ऐसे examples की हम बात करेंगे अच्छा ये भी आ गया ठीक है भई मतलब ये simple सा information है कि जो भी लोग इस lecture को देख रहे हैं और अगर उनको चाहिए कि भई कुछ अपने से बातचीत हो जाए और कुछ doubts है इस chapter को लेके तो आप directly यहां पर आईए यहां पर बहुत सारे अच्छे questions की मैं practice start करवा चुका हूँ आप लोग भी उन questions में participate करिए दिमाग का दरवाजा खोलिए और अच्छे से मेहनत कीजिए ठीक है और कोई doubt है तो definitely यहां पर आप पूछ सकते हैं फिर हम बात करते हैं आज के सबसे पहले topic की basics की बात करते हैं हम लोग है ना basics लिखता हूँ basics of tertiary activities अब इसको समझने कोशिश करना हम लोगों ने अभी तक चलो अच्छे बताओ जरा हम लोगों ने primary पढ़ा था गया primary activities primary activities इसके अंदर में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा था हम लोगों ने पढ़ा था भाई की देखो एक तो agriculture होगा और क्या हो सकता है एक हो सकता है animal husbandry इसे के साथ साथ हम लोगों ने mixed farming fisheries और हम लोगों ने mineral extraction पढ़ा था है ना अरे यह क्या आगया भई चूम अंतर हो जा भई हम लोगों ने इतनी सारी चीजे तो पढ़ रखी थी और जब हम लोग secondary activities पर आये तो secondary activities पर क्या चीजे हम लोगों ने पढ़ी थी भई secondary activities में हम लोगों ने basically manufacturing industries को देखने कोशिश की थी है ना इसी पर लिखता हूं कि अगर हम लोग secondary की बात करें तो secondary activities में हम लोगों ने major major पिछले class की तो बात है manufacturing की बात की थी और किसकी बात की थी हम लोगों ने हम लोगों ने food या फिर food processing की भी बात की थी ना साथ में food processing की बात कर लो इसमें हम लोगों ने construction construction की बात तो नहीं की थी बढ़ा construction वाला भी आप इसमें लेके आ सकते हैं और इसमें मतलब कोई भी ऐसा processing unit हो जो की हमारे primary activities वाले product को इसमें कुछ तबदील करके दे दे तो यहां पर हम लोग बोल सकते हैं कि भई manufacturing के साथ साथ कोई भी processing unit हो है ना यह सब हम लोगों ने देख लिया था और तीसरे नंबर पर मैं यहां पर लिखता हूं अब इसको कैसे डिफाइन करोगे तर्शरी activities बच्छा एक बात समझो भी तक कि अभी तक जो भी हम लोग primary products secondary activities से निकला हुआ product हम लोग जो भी लाते थे उसको हम लोग देखते थे कि अरे वावा यह देखो भाई यह देखो अरे वावा हाथ में उठाके देख रहे हैं पर लिखता है वह वाला पर नहीं से लिए महंगा है तो इसके लिए मैंने देख सोर रोपे दिये थे अच्छा ठीक है भई समझ में आ गया मतलब इन exchange of money you always receive a product जिसको कि आप देख सकते हो उठा सकते हो और बता सकते हो कि मैंने इसके पैसे दिये इसके अब समझ में तो हम प्रोडक्स को ऐसे जिसको कि हम उठा सकते हैं देख सकते है अईसे product को मोग नाम देते हैं ऐसे product को मुलोग नाम देते हैं टैंजिबल प्रोडट समझ मिलता है कोई ऐसा गुड्स नहीं मिलता है या फिर ऐसा कुछ हम बूल सकते हैं सा कोई प्रोड़क्ट नहीं मिलता है मिल भी सकता और नहीं भी मिल सकता है दोनों तरीके हैं समझो इस चीछ को जैसे मान लो कि आप मान लो कि आप एक एक परसन लेते हैं एक परसन लेते हैं महेश यह जो महेश है यह ना धानले बाज इंसान है एक नंबर का धानले बाज इंसान है इसने क्या किया एक जगें से चोरी कर ली और पुलिस इसको पकड़ने आई तो यह किसके पास भागा दोड़के एड़ोकेट के पास एड़ोकेट से इसने क्या लिया भई इसने इंटर्न इन से लिए एड़ोकेट से दो बड़ी चीजें एक सलाह और या फिर इसी को परामर्श कह दो जब यह दोनों चीजें मिली ना तो यह उठके जाने लगा महेश एड़ोकेट ने का ओ भईया महेश कहाँ इधर आओ जेव डिली करो थोड़ा एक हरी पत्ती निकाल के दो अब तो हरी पत्ती का जमाना भी नहीं है बोले लाल पत्ती निकाल के दो दो अजार के नोट देनी पड़ी महेश बाब्बु को यह कहाँ का पैसे दिया महेश के हाथ में तो कोई समानी नहीं लगा लेकिन यह जो था यह इसके पैसे लगे हैं है ना यह क्या है एक तरीके का एक तरीके का सर्विस है इस सर्विस के बदले आपको क्या देना पड़ payment या फिर payment ना दे कि इसको fees बोल दो कुछ भी बोल दो तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि tertiary activities मतलब क्या tertiary activities मतलब any service any service against which a payment is made बोल सकते हैं कि नहीं है ना कि एक payment बरानी पड़ेगी भाई तभी तो काम बनेगा नहीं तो आपका काम ही नहीं फस जाएगा पूरा तो tertiary activities simple सा है आप सोचो कि ये जो service लेने गए हो ये जो service लेने गए हो भाई ये service क्या किसी सडक छाप इंसान से उठा लिया था क्या नहीं इसके लिए क्या चाहिए आपको trained professional चाहिए भाई क्या चाहिए trained professionals जब तक ये नहीं होंगे तब तक आपका service अदूरा रह जाएगा वैसे तो देखो सला और परामर्श इंडिया में देने वालों के कमी नहीं है रा चलते किसी सभी लोगे कानून के दो-चार नियम भी गिना देगा आपको कि अरे मेरे ताउ जी मेरे फूफा जी मेरे ऐसे ऐसे पता नहीं क्या क्या है वो चलता रहता है तो सला परामर्श तो आपको कहीं सभी मिल सकता है अब जैसे कि मैंने आपको यह समझाया कि टूफपेस्ट जो है टूफपेस्ट खरीदने कहा रीटेल शॉप पर उस टूफपेस्ट का आपने कितना पैसा दिया पचास रुपे दिया तो आपने बुले जिसको मैं उठा सकता हूं देख सकता हूं अब बोलो क्या बोल रहे आप तो मैं बोलूगा भाई यह पचास रुपए क्या सारे के सर्विस के दियें तुमने नहीं जो पचास रुपए है ना इसमें दो पार्ट टूट के देखो सबसे पहला पार्ट जो इसका मैनुफैक्चरिंग कॉस्ट होगा इस टूफपेस्ट का मैनुफैक्चरिंग प्रेकिये वो इस रीटेल शॉप का जो प्रॉफिट था ना वो तरीके से वो प्रॉफिट नहीं था वो उसका फीस था जिस तरीके से मैं एक रीटेल शॉप पर जाके दुनिया जहां के जितने भी रोज मर्रा की जिन्दगी के प्रोड़क्ट होते हैं सब आटा डाल कर रहा है अपने प्रॉफिट के फॉर्म में तो आप उसको जितना पैसा दे रहे हो अफ्कोर्स उसमें आपके सेकेंडरी अक्टिविटीज में मैनुफ्याक्ट्रिंग कॉस्ट भी इंवल्ड है इस पेन का भी कॉस्ट इन वालो लेकिन ये पेन खरीदने के लिए आपको क यहाठा खराट खरीद ने तो सबड़ी आ खरीदैं अफ़ाट कर नब फा मतलब कि होगे वसर्विटीज मतलब कि इन अगेंस्ट और सम्थिंग सम्सर्विस जिससे कि आपकी जिंदगी आसान हो जा रही है उसके बदले में आपको क्या मिलना चाहिए आपको क्या देना पड़ेगा पैसे देने पड़ेंगे तो यही है सिंपल अगर इतना समझ गए मतलब टर्शरी अक्टिविटीज आपका कंप्लीट डन चलो यहां पर आप चाहो तो एक नए पेज ले लेते हैं आज का बोर्ट थोड़ा छोटा इसलिए जल्दी से भर जा रहा है हम यहां पर लिखते हैं टर्शरी अक्टिविटीज यहां पर हम लोग लिखते हैं कि भाई देखो इसमें प्रोड़ेक्शन भी इन्वाल्ड है इसमे एक्सचेंज भी इन्वाल्ड है इसमें सर्विसेज भी इन्वाल्ड है प्रोड़क्शन मतलब वही टूथपेस्ट का एक्जामपल लेकर समझ सकते हो आप तो इस तरीके से अब आप पूरे चीज को ऐसा समझो कि आउटपुट जो भी मिल रहा है हमें आउटपुट जो भ हुआ है तो सब इसनी बाट आप को समझ़ में आ गया तो अगर आपको कप अगर पूछा जाए की है की यह की नहीं है सर्विस सेक्टर है की नहीं उसको हम लोग कैसे ट्रीट करते हैं क्या वो अपनी सर्विस हमें दे रहा है क्या ठीक है अब समझो इस शीज को कि यहां पर जब भी हम लोग बात कर रहे हैं तो हम लोग किसकी किसकी बात कर रहे होंगे भई देखो हम लोग बात कर रहे होंगे ड है मतलब किप two-ridge इंडस्ट्री इसकी मोप या फिर सेक्टर लीग देते हैं कि हम लोग बात कर रहे होंगे यहां पर से के कि और ट्रंसपोर्टेशन की हम लोग यहां पर बात कर रहे होंगे कम्यूनिकेशन की जो आज फोन से बात करते हो जब भी घर से दूर रहते हो खाना बनाते टाइम में समझ भी नहीं आता है कि इसमें हल्दी पढ़नी चाहिए कि नहीं और मसाला कितना पढ़ना चाहिए तुरंट मम्मी को फोन घुमा के पूछ लेते हो कौन पॉसिबल बना पाता है यह कम्यूनिकेशन बना पाता है वो ही आपकी रिलाइंस एर टेल जिस का सिम इस्तेमाल कर रहे होगे वो आपको सर्विस दे रही है कि भाई अपने मम्मी से बात करना है फ्री में नहीं बात कर सकते हो सोच लो, है ना अपनी ही मम्मी से बात करने के लिए आपको पैसे देने पढ़ रहे है कित्थी गलत बात है कि नहीं है लेकिन क्या है सर्विस है दोनों लोग आमने सामने नहीं बैठे हो एक लोग दिल्ली में बैठे हो एक लोग यूपी किसी गाउं में बैठे हो तो फिर इसी लिए ऐसा हो सकता है कि आपको इतनी दूर से बात करने के लिए किसी को पैसे देने पड़े और यह क्या है सर्विस है तो इसलिए कम्मिनिकेशन अपना बहुत ही मेजर पार्ट बनाता है तो एक एक करके इन सब को समझने कोशिश करते हैं है ना हम लोग सबसे पहले यहीं समझते हैं टाइपस ऑफ टरिशिरी अक्टिविटीज पर आ जाते हैं यहाँ पर हम लोग ऐसा लिखते हैं उपर बड़ा सा लिखते हैं सर्विस सेक्टर और इसमें हम लोग सबसे पहले क्या बात कर लें टरिशिरी अक्टिविटीज की और टरिशिरी अक्टिविटीज में ही चलो सबसे पहले देख लेते हैं टर्शरी अक्टिविटीज में हम लोगोंने चार सेक्टर्स की बात की थी है ना, सबसे पहले हम लोगोंने क्या बोला था, ट्रेड अन कॉमेर्स, चालो भई, इसको भी लिखते चलो, फटा-फट से लिखते चलो, आप लोग, सबसे पहले हम लोगोंने क्या बोला था भई, या फिर इसको दुबारा किसी और को बेच दोगे है ना यह बात आई ही कि नहीं आएगी कि अपने consumption के लिए खरीदोगे तो यार हम retail वाले चेंड में इसको डालेंगे और अगर गलती से किसी दूसरे को बेच दोगे तो हम wholesale में डालते हैं इसको तो इसलिए यह जो trades and services trades and commerce की बात हो रही है यह आपसे पूछा जाएगा कि भाई एक बात बताओ यह आपका यह आपका wholesale ट्रेड है या फिर आपका retail ट्रेड है अब जब wholesale और retail भी कर दोगे ना तो भी पूछा जाएगा आपसे कि बात बताओ यह जो आपने wholesale ट्रेड किया है यह आपने अर्बन वाले जहां उपर किया या रूरल वाले जहां उपर किया क्योंकि दोनों के process बिल्कुल अलग हो जाते हैं तो इन दोनों को आप इस तरीके से define कर सकते हो कि यहाँ पर wholesale ट्रेड आपने अर्बन सप्लाइज के लिए दिये है या फिर आपने रूरल सप्लाइज के लिए दिये हैं और सिमिलरल ट्रेड के साथ भी यहीं सीच बूशा जाएगा ओए होई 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 जजबात में आके बड़ी लाइन बनाती यहां पर भी यहीं यह अर्बन चाहिए यह रूरल चाहिए ऐसा कुछ भी क्लासिफिकेशन आपका टर्शिरी अक्टिविटीज का हो सकता है अब यहां पर आप एक चीज और समझो कि जो आपके अर्बन एरिया अर्बन एरिया में भी आपके बहुत सारे सेग्मेंट्स आ सकते हैं जैसे कि आप लोगों ने बहुत बार एक चेन रेस् अफसी डॉमिनोज मैक डी यह सारी चीज़े चलती रहती है है तो यह सब वह सर्फिस ही दे रही है खाने का सर्फिस दे रही है आपको तो इसलिए अर्बन कंपनी में एक एक्सट्रा आता है चेंड सप्लाइब क्या है अब इसे तरीके से और भी बहुत सारे तो एक सेग्मेंट यह हो गया आपका क्यों सा आपका यह हो गया अगर यही चीज हम लोग अब क्वार्डिनरी अक्टिविटीज में देखें तो या फिर एक तो ट्रेड एंड कॉमर्स हुआ अभी कैसे टर्शिरी अक्टिविटीज पहले पूरा कंप्लीट तो करें इसको फिर एक आते हैं यहां पर हम लोग किसकी बात करते हैं ट्रांस्पोर्ट की ट्रांस्पोर्ट सर्वीस जब पढ़ेंगे तब हम लोग को रियलाइज होगा कि यह कितना जदा इंपॉर्टेंट है ट्रांस्पोर्ट में बिसिकली आप ट्रांस्पोर्ट किससे थ्रू करना चाहते हो तो अलग-अलग सेक्टर हो सकते हैं कि भी आप एक बात बताओ जाना चाहते हो कु आक? या फिर एइर वेस्ट के थरू जाना चाहते हो या फिर वॉटर वेस्ट के थरू जाना चाहते हो तब अपने इसे आपसे समझ लो फिर बताओ मुझे स्कार मज़े आद इसके पीछे क्या रहें कि kind ट्रंपोर्ट जब्धी बात करेंगे तो इतने सेगमेंट जाएंगे एसके बांधा है ईक है क्म्यूनिकेशन में क्या देख सकते हैं सबसे पहले हमारा जो कम्यूनिकेशन होगा उसके अंदर भी वैसे ट्रणपोटेशन भी है communicate करना है अगर आपको मान लो एक चिट्थी पहुचानी है तो उसमें भी transportation का रोल आएगा की नहीं आएगा बस से ट्रांसपोर्ट चिट्थी भेजना है फ्लाइट से आपको टिकट भेजना है चिट्थी भेजना है वो सारी चीजें इसके साथ साथ आपका एक टेली कम्यूनिकेशन आएगा और एक आपका आता है मास मीडिया है ना इसमें लिखता हूँ मैं एक तो आपका चलो ट्रांसपोर्ट वाला ही आगया है ना और एक आपका आएगा ट्रांसपोर्ट के साथ साथ जिसमें हम लोग टेली कम्यूनिकेश इन सब की बात हो रही है इस पर कोई भी आप एक भी मैसेज को ब्राटकास्ट करा सकते हो कम्यूनिकेट करने के लिए एकदम तीजी से स्प्रेट कर जाएगा आप के तरह के फैल जाएगा तो अट्विटाइजिंग एजनसी और यह सारी चीजें जो आती है वह मास मेडिया के अंदर में आती है कम्यूनिकेशन के बाद हमारा लास्ट जो आता है इसमें वह आता है हमारा सर्विस अब यह जो सर्विसेस है यह आप किस हिसाब से डिवाइड करना चाहते हो जैसे कि पैनेंशियल है इंशुरेंस वाला है मतलब फैनेंशियल है तो आपके बैंकिंग से रिलिलेटेड है insurance related है इसके बाद अगर आपका medical issues है तो health से related है education से related है या फिर आपके मतलब किसी भी personal या professional use के लिए है तो ऐसे बहुत सारे different तरीके से आप इसको define कर सकते हो वैसे तो आप इसको ऐसे लिख लो कि सबसे पहले आपके क्या health services है क्या आपका educational service है या फिर आप किसी भी personal या professional service की बात कर रहे हो है ना तो यह मतलब definitely इस तरीकी से भी इसको define कर सकते हो services को define करने के और भी कई सरे तरीके हो सकते हैं अब यहाँ पर इसके बाद अब इस बोर्ड में तो जगह नहीं है लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि भाई इसी के साथ साथ इस service sector में ही है आपके quaternary भी आते हैं और इसी में आपके कौन आते हैं quaternary और quaternary सेक्टर दोनों को एक बार हम लोग अभी थोड़ा देर बाद वापस से यहीं पर आके पढ़ लेंगे या फिर इसको थोड़ा सा रेस करके फिर दुबार असा लिख लेंगे तो इतना मोटा मोटा classification अगर आपको पता है न तो आप काफी चीज़े समझ सकते हो भी यहां पर सबसे पहले हम लोग इसलिए बात करते हैं अपने trade and commerce के उपर trade and commerce इसके बारे हम लोग वैसे तो बहुत सारी बाते कर चुके हैं जब भी हम लोग कुछ भी खरीदने जाते हैं बेचने जाते हैं किसी भी आइटम का तो वहां पर एक service generate होती है है ना मतलब की कोई भी खरीदी या बेची जब भी हो रही है जब उसकी खरीदी बेची का वो place of origin नहीं है मतलब मान लोग कोई समान आप खरीदने गए हो और उस समान का जो exact origin place है ना वो इससे कहीं को सो दूर है कई miles दूर है और फिर आप अगर उस service को ले रहे हो तो फिर क्या है आपके लिए वो trade है एक तरीके से है ना trade है तो इसी तरीके से आप ये समझो कि जितने भी service हो सकते है इन सब के लिए एक particular trading center होगा फिर तो trading center किसी भी form में हो सकता है या ये trading center आपके retail shops के form में हो सकता है ये एक mall के form में हो सकता है वो एक local mandi के form में हो सकता ह कुछ भी बन सकता है, आपको समान खरीदने का एक जिगह चाहिए, वो ही क्या कहलाएगा, ट्रेडिंग सेंटर कहलाएगा, बहुत बाद ये ट्रेडिंग सेंटर परवान इन निचर के नहीं होते, आज जैसे मैं जहां पर रहता हूं, वहां पर शुकर बजार लगता है, शु सब लोग Thursday को किसी और जगहां पर लगाएंगे, Monday को किसी और जगहां पर लगाएंगे और ये rotate होता रहता है, हर दिन का उनका fix है, तो ये क्या है आपके temporary markets हैं, कभी-कभी आते हैं, periodic markets हैं, अब यहां पर यहां पर ऐसा लिख सकते हैं कि जब भी आम लोग trade and commerce की बात कर रह production of products produced elsewhere, है ना, कई और बना हुआ था, लेकिन बस उसको अब यहां पर हम खरीद रहे हैं, और उनको बेज भी सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, Ola, Ola नहीं, Olex, Olex पर होता है, कुछ भी समान बेच डालो अपना, टूटे furniture हैं, बेच डालो, कुछ भी चीज टूटी हुई है, इस दे रहा है, है ना, वहां पर, जहां पर आपका समान पढ़ाओगा, कोई आएगा, लेकर चला जाएगा, अच्छा, एक question मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं कि यार, चलो से services sector में उसको पूछूँँगा, जब services पढ़ाऊंगा, उसको especially तब बताऊंगा मैं आप आपको, यहाँ पर trade and commerce में, अब जैसा कि हम लोगों ने पठा, हम लोगों ने पढ़ा कि भई, it requires, it requires, a trading center, क्या मिलेगा इसमें, क्या होना चाहिए, trading center होना चाहिए, अब यह trading center कैसा हो सकता है भई, यह trading center इस बात पर depend करता है, कि आपका यह trading center या marketing center आप कुछ भी बोल सक हो, यह trading center है, यह कैसा होगा, या तो आपका यह, rural marketing center बन जाएगा, या फिर यह आपका urban marketing center बन जाएगा, यह दोनों चीज हो सकती है कि नहीं हो सकती, rural marketing center और urban marketing center बन सकती है, अब इन दोनों का nature बिलकुल अलग होगा, जैसे यहाँ पर आपने देखा होगा, कि rural marketing center पर आप जब अपना अनाज खरीदने जाते हो, तो एक local सा ऐसा ही मंडी होता है, unregulated सा होता है, है ना, वहाँ पर यह नहीं होता कि आप कुछ भी खरीदोगे, तो भई आपको उसका bill मिलेगा, प्रिंट करके खटा-खट से, य और वहाँ पर आप बार्गेन भी नहीं करोगे, यह तो local shops होती है, यहाँ पर 40 रुपए किलो का आलू अगर मिल रहा है, तो आप उससे हो सकता है कि 25-30 में भी खरीद लो, इतना बार्गेन कर सकते हो, अगर कुछ एकठा लेने की बात होगी, तो मतलब rural marketing center भी आपके, आप आपके wholesale type के हो सकते हैं, और आपके retail type के हो सकते हैं, है ना, अब इन दोनों का मतलब भी समझाता हूँ, tension मतलब, और similarly, urban market centers जो होते हैं, वो थोड़े जादा sophisticated होंगे, वो थोड़े जादा aligned होंगे, वो थोड़े से जादा आप बोल सकते हैं कि वहाँ पर mismanagement बहुत ही कम हो होगा, और वो जो sector हैं, वो बिल्कुल properly organized होंगे, ऐसा हो सकता है, लेकिन जरूरी नहीं है, तो आज के time पर urban marketing में तो दिल्ली में रहता हूं, दिल्ली में भी मैं वही बता रहा हूं, मैं शुक्र बजार लग रहा है, वो शुक्र बजार क्या है, अन और्गनाइज साही तो भी organized sector है, they all are related with just urban marketing center, बहुत सारे ऐसे, आप दिखो के कि रूलर एरियाज में भी, जिस हिसाब से बहुत सारे government scheme शलने लगे हैं, तो उसके बेसिस पर ये rural marketing center भी आप धीरे धीरे करके, क्या हो रहा है, और्गनाइज हो रहा है, जो हमारे APMC मंडी होती है, है ना, वो APMC जब आपकी परची कटती है, आपका number लगता है, वहाँ पर कितने रुपए में कौन सानाज मिलना है, उसके लिए कई सारे लोग बैठे होते हैं, तो जब MSP पर समान बेचने की बात आती है, उससे थोड़े ज़्यादा rate पर बेचने क्या आती है, तो इन सब के लिए अब क characteristics और traits जानते रहों, कि there are something which can be called as unorganized, और there are something that can be called as organized, है ना, इसी में एक concept और आता है, जिसका नाम हम लोग बोलते हैं, कि ये क्या है भई, ये आपके periodic markets है, ये तो rural marketing center हो गया, और एक urban marketing center हो गया, अब इस तरीके से periodic market होता है, periodic market usually देखो, पहले के जमाने में rural areas के लिए refer किया जाता था, ये क्यों किया जाता था, क्योंकि एक गाउं में अगर कोई एक shopkeeper अपना दुकान खोल के बैड़ जाए, वो services वहाँ पर देने लगे, तो यार उसका भरन पोजिशन नहीं हो पाता था, लोग समान खरीदने आते एक आज़े दिन फिर बाकी दिन आते ही नहीं, तो वहाँ पर ये हुआ कि यार अब हफते में एक ही दिन चलेंगे वहाँ पर, जिसको जिसको भाई अनौंस कर दिया, जिसको जिसको अपने हफते बर का समान चाहिए, वो इस दिन Monday को आओ और सारा समान लेके जाओ भाई, इसके बाद मैं दूसरे जगह कहीं समान लगा दूँगा, तो ये periodic markets जो होते हैं, ये इसी तरीके से, ये भी wholesale retail दोनों shape के हो सकते हैं, तो ये periodic market इस तरीके से define हो सकते हैं, ठीक है, अब यहाँ पर, जब हम लोग urban marketing centers की बात करते हैं, जैसे कि अब यहाँ पर अगर rural marketing center की ही कर रहे होंगे, और जो urban marketing companies में होंगे, या urban marketing centers में होंगे, यहाँ पर आपका कुछ urban's related होगा, यहाँ पर बस आप इतना बोल सकते हैं, कि जो urban marketing center होगा न, यहाँ पर, यहाँ पर, you'll find more skilled person, और rather than professionals, क्यों, क्योंकि यहाँ पर urban marketing center पर लोगों की paying capacity ज़्यादा होती है, और यह paying capacity जितनी ज़्यादा होगी, यहाँ पर मुतने अच्छे professionals को रख सकते हैं, वहाँ खुद ही सोचो, कि यहाँ पर लोग 5-10 रुपे का समान खरीदने आ रहे हैं, वहाँ पर आप एक दिमांड भी कम है, शहरों में तो दिमांड भरपूर है, और इसके लिए 10 रुपे ने इसको 100-500 रुपे मिल रहे हैं, उसके लिए 1,00,000 रुपे महिने का आप इंसान चलो फिर भी afford कर सकते हो, तो यहाँ पर नहीं कर सकते हो, इसलिए यहाँ पर आपको ज्यादा skilled और professionals लो कि एशिया का one of the biggest furniture market है, मतलब कि आप 5 km radius में जितना दूर भी travel करोगे, आपको सिर्फ और सिर्फ फरनीचर इस specific दुकाने मिलेंगे, तो यह जो अर्बन marketing center होते हैं, फिर कुछ ऐसे इलाके भी हैं, वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ jewelry की shops मिलेंगे, कुछ ऐसे shops और कुछ ऐसे म आपको more specific shops मिल सकते हैं, more specific markets मिल सकते हैं, example के तोर पर अगर आप भूल ना जाओ, तो लिख लेना इसको, furniture market, cooler market, इन से related कुछ भी, तो इनके लिए ना है कि specific place define कर देंगे, और यही rural market में क्या होता है, यार आप अगर rural area से बिलॉंगे, करते हो, तो आपको पताचल जागा कि यार वहाँ पर भी एक defined place है, लेकिन वहाँ पर ऐसा कुछ distinction नहीं है, वहाँ पर एक बड़ी सी मंडी है, वही दो-चार दुकानों पर cooler भी भिक्रा होगा, उसी के बगल में जाओगे, आपको दो-चार दुकानों पर furniture भी मिल जाएग उसी के दो-चार अगल आगे वाली दुकान पर जाओगे, तो शायद आपको अपने रोज मर्रा की जिंदगी के जो भी आटा, दाल, चावल, तेल होता है, वो सब भी मिल जाएगा, तो एक छोटा space है, और यहाँ पर आप ऐसा समझ सकते हो, इन basic differences को अगर आप समझ गए हो तो हम क्या करते हैं, एक-एक करके इनको पढ़ना स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, retail trading की, है ना, लिखता हूँ मैं यहाँ पर, retail trading, retail trading, retail trading का मतलब है, कि देखो, आप कोई भी चीज, कोई भी समान, कोई भी वस्तू, जो भी खरीद रहे हो, उसके पीछी दो reasons है, सबसे पहला reason है, कि वो आप relatively, छोटे quantity में खरीद रहे होगे, है ना, retail में हम लोग ऐसा नहीं है, कि एक अठा खरीद लेते हैं, कि भईया retail shop पे गए, और बोले कि यार मेरे को ऐसा करो, भईया मेरे को आप पचास कुंटल चीनी दे दो, वो लेगा, sir, मेरे पास तो एक कुंटल नहीं है, आप पचास कुंटल की बात कर रहे हो, आप एक दो किलो लेना चाहते हो, चीनी तो बताओ मेरे को, तो यहाँ पर हम बोल सक लिखते हो, कि sale of goods to the public, इसको मैं यहाँ पर लिखता हूँ, sale of goods to the public, अब यहाँ पर दो चीजे, सबसे पहला, in relatively small quantity, बात सही है, और for personal use and not for resale, है न, यह कैसी बात होगी, retail trading की बात होगी, अब retail trading में आप लोग क्या क्या चीजे खरीद सकते हो, आपकी रोज मरा की जिंदगी जो होती है, आपके personal professional use के लिए जो भी चीजे चाहिए होती है, इन के लावाँ छोटे-छोटे चीजे हैं, कभी streets पर जा रहे हैं, तो streets पर आपके बहुत सारे समान मिल गया, कुछ खाने पिने का समान मिल गया आपके लिए, या फिर कुछ हजावट का समान मिल गया, इन सब चीजों से आप बोल सकते हैं कि जो आपके, आप यहां तो वो नहीं आता है, बट बहुत बार ऐसा क्या होता है, चलो यहां पर भी है, अनौर्गनाइज सेक्टर है, बस और क्या, अनौर्गनाइज सेक्टर में आप देखते होगे, कभी क्या होता होगा, धोबी बैठता होगा, तो वो आपके washing services का पूरा ध्यान रखता होगा, कि आपके कपड़े हैं, वो बकायदा पूरे press हो जाएं, और आपके कपड़े धुल जाएं, इन सब चाहिए, वो क्या है भाई, सर्विस दे रहा है आपको, है ना, सर्विस पर सर्विस किसको बोलते हैं, otherwise वो ये बोलती नहीं, नहीं तो सर्विस करने वाला तो वो हम लोग बोल सकते हैं कि यार वो जो बंदुवा मजदूर है, वो भी सर्विस ही करता है भाई, है ना, वो जो आपके बगल में धोबी बैठता है, वो भी सर्विस ही करता है, उसकी आम यहां पर हम यह तरीके से बात कर रहे थे अपनी चैनी स्टोर्स की भी बात कर रहे थे हो रिटेल शॉप में में चैनी स्टोर्स भी हो सकते हैं तो यहां पर आप के चे हैंडी क्राफ्ट आइटम्स यहां पर आपका कोई भी ज्नट री शॉप सकते हैं ज्न्री आईटम्स है और इसके बाद कोई भी घर के सजाने हैं जो कहते हैं पर और यहां पर कोई भी डेली यूज ये सब किसका पार्ट बनेंगे रीटेल ट्रेडिंग का और रीटेल ट्रेडिंग के इसाब से यहाँ पर एक chain, chain market या फिर chain trading होती है यह जो chain trading है यहाँ पर क्या होती है जैसा कि हमने बताया कि भई देखो इस तरीके से जो भी हमारे chain trading या chain stores बोल लो आप लोग तो ये जो ऐसे chain stores होते हैं ये आपको क्या provide करते हैं भई ये आपको ऐसे ही services देते हैं लेकिन आपको ये services कहीं पर भी मिल जाएगा example के तौर पर मैं बताता हूँ जैसे कि एक example के तौर पर मैं आपको दे रहा हूँ कि एक dentist है ना सिर्फ दिल्ली में और भी बहुत सारे जगह पर होता है उसका नाम है clove clove dentist ये क्या इसका chain store है आप दिल्ली के किसी भी छोटी से कस्बे में जाओगे न आपको मिल जाएगा है ना तो आप यहाँ पर कहीं पर भी different places in Delhi in and outside Delhi और ये क्या कर रहे है ये आपको dentist वाली services प्रवाइड कर दातों में कोई पंगा है तो इनके पास जाओगे वो सही करके देंगे फिर similarly आप यहाँ पर chain stores में जो आप खाने पीने का समान लेते हो जैसे मानलो कि आपका KFC हो गया आपका MACD हो गया या फिर आपके नॉर्मल जो अपने वाले हैं जैसे कि हल्दी राम बीका नेरवाला जितने भी यादां सब लिख सकते हो यह सब क्या हैं chain stores भै कई पर भी जोग ये लोग मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं ice trim parlors होते हैं ऐसे पता न Hakनी कीतने हैं घ्यानीज और पता नहीं क्या क्या चीज़ा चलती तो यह सब chain stores में आते हैं, retail trading में ही आते हैं, यहाँ पर भी आप जाके उनसे consumable items लेते हो, directly consume करने के लिए लेते हो, ना कि आगे किसी को और बेचने के लिए, तो यह बात हो गई आपके retail की, अगर मैं इसी तरीके से आपके wholesale trading की बात करूँ तो, मैं क्या लिखता हूँ पर wholesale trading, wholesale trading जैसे कि retail trading में हम लोग यह बात बोल रहे थे कि भाई, अपने consumption के लिए चाहिए, wholesale trading में हम लोग कोई भी समान उठाते हैं, तो अपने स्वयम के consumption के लिए नहीं लगाते हैं, बलकि उसको आगे और दूसरों को retail form में बेचने के लिए लेते हैं, तो इसमें हम पहली बात तो बिल्गुल सही आएगी, and at low prices, अच्छे एक चीज़ और है, यहाँ पर wholesale trading में जब भी कोई भी समान आप लोग के कठा खरीद तो आप कोई पता होगा कि कम दाम्या सस्ते दामों मिलता है, सब लोग जानते हैं इसको क्या ही पढ़ाना है, बंद गर देते हैं इस अब आपको पता होगा, फिर इसके बाद आप further retailers को base देते हो, तो अगर ऐसा हम कुछ भी बोलते हैं, हम ऐसा बोल देते हैं कि भाई देखो इसका क्या मतलब है, products and services, products and services, यह क्या होगी, relatively, large quantity में होगी, साथी साथ यहाँ पर at relatively low price होगा, और साथ की साथ, to be again sold to retailers, यह क्या कहलाएगा आपका, यह कहलाएगा wholesale trading, wholesale trading यह सारी चीज़ें तो आएंगी आपकी, है की नहीं, अब इसी में आपको, आप समझ लोगी, सबसे best example अगर मैं आपको देना चाहता हूँ, आप लोग कभी उसको देखो, अलिबाबा साइट पर गया होगा, होती हैं, और बहुत बार ऐसे भी shops होते हैं, जो कि retail और wholesale एक ही site पर कर लेते हैं, तो ऐसे भी बहुत सारे मैंने website देखें हैं, जहां पर आपको कोई भी समान 100 gram भी मिल जाएगा, और कोई भी समान 50 kg भी मिल जाएगा, है ना, तो वो आपके इसाप से है, कि आपका कितना use ह है, मालो कोई भी एक छोटा, मालो आपकी सबजियों में एक मसाला पढ़ता है, इलाइची, है ना, मालो इलाइची लेना है आपको, तो अपने घर के consumption के लिए कितनी इलाइची ले लोगे, भाई, महंगा समान है वो, 50 gram ले लोगे, 20 gram ले लोगे, तो ये भी मिलेगा, लेक अच्छा, ये बिल्कुल fix है, क्योंकि आप जब भी extra quantity में समान खरीदते हो, तो आपको low price में मिल जाता है, ठीक है, यहाँ पर हम लोगों ने ट्रेडिंग, wholesale ट्रेडिंग और ये सारी चीजें माले trade and commerce समझ लिया, अब इसी के बाद, यहाँ पर एक हम लोगों ने पढ़ा चेंजिस देखने को मिलते हैं, और सबसे बड़ा यहाँ पर जो service provider है, वो कौन है, यहाँ पर government as the biggest service provider क्यों कि जितने भी roads बन रहे हैं, किसके अंदर में बन रहे हैं, सरकार बन वारी है, साकर माला प्रोजेक्ट आए, वो किसके अंदर में है, सरकार के अंदर में, airways चलो, air India company अब तो बिग गई, लेकिन फिर भी अगर airways की भी बात करते, तो भी क्या होता, वो भी अपने government क सेक्टर में आती, तो आप कुछ भी कर लो यहां पर, इन सभी transportation को, आप सबसे पहले तो यह समझो कि transportation की importance क्या है, आप कोई भी goods and services लेना चाहते हो, अगर वो आपके, हर के दरवाजे पर दस्तक ना दे दे, तब तक आपको मजा नहीं आएगा, उसके लिए connectivity चाहिए, बहुत जरूरी है, यह transportation इंसानों का भी हो सकता है, और साती सात वो उन goods का भी हो सकता है, जो कि आपको चाहिए, अमेजॉन से कुछ भी चीज order करते हो, तो आप घर तक आता है की नहीं आता है, कैसे आता है, transportation नहीं रहता तब कैसे आता भई, आप कोई भी चीज दिल्ली मे या हिमालेनी स्टेट्स तक नहीं पहुचा सकते थे, अगर transportation नहीं होता तो, या फिर घोडों से भेशते आप, transportation पहले के जमाने में ऐसे ही होते थे, गोडों पर लात के बेश देते थे, लेकिन इन सब से कितना तेज भेश दोगी, जाता समान होता हाथियों पर भी लात द बुलाओगा उसने कुछ तो, लेकिन सोचो उसकी स्पीड क्या ही होगी, वो पूछे यहां से वहां जाने के लिए कितना दिन चाहिए, बोले पांच दिन, बोले अरे दो दिन में कवर करेंगे, अरे तुम आज के modern facilities में रहते तो शायद 2-3 घंटे में पहुच जाते वहां कि अपने आप में एक ऐसा सर्विस एक ऐसा सेक्टर है जिसके बिना ना primary काम करेगा ने secondary काम करेगा कोई भी नहीं काम करेगा, है कि नहीं बात बिल्गुल सही है ना, इसको आप इसी तरीके से लिख सकते हो, कि भई, people, material, manufactured goods, सब कुछ इसे ट्रांसपोर्ट हो सकता है, क्य Means of connectivity, यह किसकी connectivity की बात हो रही है, यह आपके goods की बात हो रही है, यह लोगों की बात हो रही है, यह goods कौन से आप manufactured goods हो सकते हैं, कैसे भी करके अगर इनकी connectivity आपने इंशोर कर दीए जिए से दूसरे जगा इनको पहुंचाना आपने स्टार्ट कर दिया तो आपका transportation sector बढ़िया हो गया, अब यहाँ पर एक चीज़ आती है, यह transport measure कैसे करते है, measuring quantity क्या है, हाँ, मैं बता रहा था कि government as a biggest service provider है, क्योंकि इस यह सब बनाया, अब इनके आगे-ागे सब की scheme लिखनी आपको है ना, roadways के सामने लिखो कि अपने बढ़िया, बिल्कुल क्या बोलते है, golden quadrilateral बना दिया गया है, railways के सामने लिखो कि आपने dedicated freight corridor बना दिया है, यहाँ पर क्या है, quadrilateral है, और waterways के सामने लिखो सागर माला है है, है ना, government है इन सब चीज़ों के पीछे, अब similarly, यहाँ पर हम यह बोलते हैं कि यार देखो transportation को जब भी measure करते हैं, distance को measure करते हैं, तो distance को measure कैसे करते हैं, दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो हम लोग किलोमेटर में कर सकते हैं, कि कोई भी एक जगन से दूसरे हैं, कोई भी स जाएंगे तो 780 लग जाएगा, हवा में उड़के जाएंगे तो 500 लगेगा, अगर पानी के रास्ते जाएंगे तो 200 क्लूमेटर लगेगा, और अगर रोट से जाएंगे तो 700-800 लगेगा, लेकिन उन सब में estes दिन न लग लग कैसे कर सकते हैं, एक तो हम लोगों ने किलो को जैसे कि कभी आप हाइवेस पर चलते हो तो बड़ा सा बैनर लगा होता है कि यह खाने वाला जो स्थान है ना वो बस आपसे दो मिनिट की दूरी पर है तो आप खुश जाते हैं रहे बस दो मिनिट में खाना मिलेगा वाँ बहुत ही बजाएगा इतने देर से बहुत के बै अधि अरजेंट है हाइली अरजेंट है वो डॉक्यमेंट किसी को एक जिए से दूसरे लेकि जाना है तो उस डॉक्यमेंट के लिए हम लोग एरवेस का सहरा ले लेंगे भले ही उसमें सौ पांसो रुपाई एक्स्ट्रा लग रहे हूं तो कॉस्ट यहां पर मैंटर नहीं या फिर हम लोग अगर मान लोग कि कभी भी मोड आफ ट्रांस्पोर्ट डिसाइड करना चाहते हैं अगर तो यहां पर लिखता हूं मैं factors on which modes of transport will be decided यह कौन कौन से हो सकते हैं भई तब से पहला हमारा distance होगा है ना कितनी दूरी है कि अना कि दूसरा सकता है ways to reach ways to reach मतलब कैसे जा सकने भई हवाई जा सकते हैं अपने स्कूटी से भी जा सकते हैं waterways से जा सकते हैं कैसे आ सकते ways to reach क्या क्या है वहां पर similarly ways to reach मतलब आप यहां पर रूट लिख सकते हो कौन से रूट से जा सकते हैं कौन सा रूट फॉलो करें जिससे सबसे जल्दी महां पर पहुंच जाएं इसके अलावा आप यहां पर टाइम टाइम को भी बोल सकते हो कितना समय लग रहा है पहुंचने में यही तीन चीजों के basis पर आप definitely decide कर सकते हो कि आपको कोई भी समान अगर पहुंचाना है जिए से दूसरे जगह या फिर इंसानों को एक जिए से दूसरे जिए ट्रावल करना है तो इन राक्टर के basis पर ही वो सब कुछ define कर लेता है न कोई बहुत ही अर्जेंट है तो पैसे अरे हां एक चीज़ लिखा रही भाई कॉस्ट आ यह भी तो जाएगा जेब से पैसे ही तो जा रहा है इन सब जीजों के लिए तो पैसे किस में कितना जा रहे हैं किस में कितना कम टाइम लग रहा है ज्यादा टाइम लग रहा है कोई अगर अर्जेंट नहीं है लोग चार दिन बाद जाएगा सर आपके सो रुपे बच जा को अफिक्ट कर देता है कि कहां पर लिख दूँ यहीं पर नीचे लिख देता हूँ अब फैक्टर्स अफिक्टिंग ट्रांस्पोर्ट अब जब इसमें सोच के बताओ या आप लोग सिर्फ सोचो गे और आपको समझ में आ जाएगा सबसे पहला क्या है डिमांड यार किसी भी प्रोडट का डिमांड जिस जिखें पर जादा रहेगा वहां पर हम लोगों तेजी से चीजों को पहुचाना पड़ेगा नहीं पहुचाएंगे तो यार डिमांड ही डाइ आउट हो जाएगा या फिर उसके अगेंस में कुछ और आजाएंगे तो सबसे बड़ा क्या है डिमांड विट पॉपुलेशन है ना डिमांड एन पॉपुलेशन यहां पर ऐसा लिख लो वहाँ पर भेज़ो ट्रेडिंग करो वहाँ पर इससे और फाइदा मिलेगा तो इसके लिए डिमांड और पॉपुलेशन का रहना जरूरी इसके एक फैक्टर से और दूसरा जो फैक्टर है वह आपका होता है रूट किस रूट पर जाना है किस शहर पर जाना है किस इंस्ट् स्टेट्स हैं कि विदाउट रेलवे कनेक्टिविटी कि यह क्यों है क्यों क्योंकि यहां पर यार विदर कंडीशन या विदर या फिर टोपोग्राफी एसा रहा कि आपको करना पड़ जाएगा यार कि वहां पर पहुझ पाओगे कि नहीं पहुझ पाओगे घिक है तो इसको एक बार आपको समझना था इसको नीचे करके देखता हूं यार आएका कि पी की नहीं सारा को कट रहा है थोड़ा आइ ने ने कटे गने टेंचर मतलो कि ऐसा हो रहा है तो इसको कि कि आगैल आगए सब? इसके पीछे जो चुपा है जो आपको मिलेगा उसमें पीछे नहीं रहेगा वो पूरा रहेगा टेंशन बतलो ये हो गया अपना ट्रांस्पोर्टेशन Similarly अगर हम लोग transportation के बाद हम लोग बात करते हैं अपने communication की तो communication भी आज के आज के एज में भाईया बहुत ही बड़ी चीज़ है Communication को समझते है Communication क्या चीज़ का हमारे typed message का हमारे ideas का हमारे बोली का हमारे इस video का ये क्या हो सकता है Communication हो सकता है मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये communicate होके आप तक पहुँच रहा है YouTube पर जा रहा है और हजारों लाखों लोग इस video को देख रहे हैं और वो ये chapter समझ रहे हैं कैसे possible है Communication के जरिया तो communication हर बार आप समझोगे कि इस पूरे service sector या टर्चरी अक्टिविटी का one of the most important segment है ये communication और ये communication आज के टाइम पर तो बिल्कुल lightning speed होने लगा है यहां पर मैंने एक बटन दबाया send का और वहां पर आपके पास WhatsApp पर एक message तुरंती receive हो गया नचीय तो पहले प्ले से कभोते चिति लेका जाते थे और कभी बीच पता चला कभी निशानर की वह वहां पर संधिशा के से बेझा जाता था कि अलग अलग जगह पर से लिए महना से आपको एक message भेजना है ना तो यहां पर सबसे पहले हमने एक तीर चलाई यह गया यहां पर यहां पर गिर गया यहां से एक और तीर चली यह भी गया यहां पर और यहां पर गिर गया फिर यहां से एक और तीर चलाई हमने फिर यह जाके पहुचा यहां पर तो यह क्या तरीका है यह मतलब की जल्दी प कोई बच्चे ने मैसेज पढ़ लिया तो यहां पर क्या आपका वो सीक्रेट मेंटेन रहा सीक्रेसी तो उड़ जाएगी या आपने बहुत ही प्राइवेट मैसेज किसी को भीजा था कि बस उसी बंदे को पढ़ना चाहिए बतल छोटा बच्चा खोल लिया उस चिट्थी को खोल के सबके गाओं-गाओं पता फैला दिया वो बात है ना आप ऐसे सीक्रेट इंफॉर्मेशन मान लो किसी लड़की को भेज रहे होगे तो तो फिर हला हो जाएगा बिल्कुली गडबड हो जाएगी फिर तो आपकी बात तो इसलिए ऐसा यह वाला सिस्टम भी नहीं च सकते हो बीच में कोई पड़ी नहीं सकता उसको क्योंकि उसको पता नहीं है कि किस कोडिंग के जरिए आपको हम लोगों ने क्या उसमें लिखा है कि हर बार एको हम डॉलर लिखेंगे हर बार टी को हम लोग क्या लिखेंगे एस लिखेंगे अब यह तो रैंडम है ना हर बा में इस मैसेज को कोई पढ़ नहीं सकता आप जब जैसे ही सेंड बटन दबाते हो ना तो उसमें जो वो तीन मैजिकल वर्ड है कि आई डोन नो मानलो आपने लिखा इस चीज को तो वह आई डोन नो जो है ना वह तीन लेटर्स ऐसे आई डोन कोई से गाना उस मेसेज को पढ़ रही पाए गा क्योंकि उसका इनकोडिंग जो है किसी दूसरी में अंकोई कि कूछ और भाषचा में बाना दिया गया तो समझो इस bento टरिकेशन का मतलब क्या है कि communication हमारे words हमारे messages हमारे हमारे बोली या फिर हमारे ideas का आदान प्रदान हैं बोल सकते हैं हम लोग बोल सकते हैं कि communication services communication services की बगर बात करें कि this type of service involves exchange of words messages facts and ideas है न कुछ भी बोलने से पहले सोचते होगे न बिना सोचे समझे तो नहीं बोल देते हो आप नहीं करना गंदी बात होती है यह ना तो ideas जो है ideas हमारे खोपडी में आते हैं और खोपडी से हमारे जुबान तक पहुशते कभी-कभी ideas हमारे यहां पहुशते हैं तो आजकर हम लोग उंगलियों से भी बोल सकते हैं कित्ती बड़ी बात है न कि हम लोग उंगलियों से बोल सकते हैं लेकिन आज का जमाना क्या है आज का जमाना सिर्फ ideas और messaging और facts पर नहीं dependent है यह ideas आगे चलके ऐसा अब यह क्या है कि भाई अब ना तुम्हें बोलने की जरुवत पड़ेगी ना तुम्हें कुछ आखे दिखाने की जरुवत पड़ेगी बस तुम शांती से अपने मन में सोच लो और सिर्फ सोच लोगे और वहां पर हो जाएगा क हम लोग large language model को समझ रहे हैं कि यहाँ पर अब सिर्फ अपने ideas ही नहीं इस दुनिया जहां के ब्रह्मांड के ideas को भी अगर communicate करना है तो वह एक machine learning भी है ना वह machine learning क्या करेगा आपके ideas को या फिर आपके जैसे billions and trillions of लोगों से यह ideas लेगा और फिर वह ideas आपके सामने एकदम नए तरीके से present कर रहे हैं तो बहुत सारी चीजें साथ के साथ में communication के level पर चल रही है तो यहाँ पर आपको सबसे पहले यह समझना चाहिए कि communication में ही communication में हम लोगों ने बात किया था कि transportation का एक बहुत बड़ा role है लेकिन जिस हिसाब से transport जो है with इसा लिख सकते हैं कि with the arrival of digital words यह transport जो है न वो दिरे दिरे कम हो रहा है लेकिन बिल्कुल खतम नहीं होगा कभी भी आप भी देखते हो कि आज की जमाने पर भी जो most developed countries होंगी न वहाँ पर भी post offices होते हैं वहाँ पर भी लोग चिठी लिखके बहसते हैं हैं तो अगर ऐसा होता कि नहीं सब चीज तो हम end to end encrypted है तो whatsapp पर भीज़ते हैं ऐसे से कर लेते हैं तो नहीं हो पाएगा इन सबकी अपनी उटिलिटी है तो transportation आज भी communication में उतना ही important है तो जिस हिसाब से यह transport है इसी हिसाब से आपको एक और सिग्मेंट जो समझना है वो है आपका mass media है ना किसी भी message को अगर spread करना है तो आपके लिए आज का जो mass media है वो सिर्फ radio और television तक नहीं limited है है यह अब आपके बहुत सारे नए OTT platforms नए open platforms like YouTube कुछ नए social medias लाइक ट्विटर लिखते हैं ट्विटर तो अब है नहीं एक्स लिखते हैं एक्स हो गया इंस्टाग्राम हो गया या फिर facebook हो गया वाटसेप हो गया इन सबसे डिफाइन हो रहा है यह mass media है भई mass media वाटसेप आप बोलो सरे तो हम दो बंदू बात करते हैं इसमें अरे दो बंदू बात तो करते हो लेकिन वाटसेप पर सेग्मेंट नहीं आता है चैनल क्रियेट कर लो कुछ भी बनाओ तो यह सब क्या है mass media का सोर्स है अब यह भी है ना facebook पर भी आप अपने पेजेश क्रियेट कर सकते हो इसी तरीके से आप यह सारे क्या सारे सेग्मेंट को आप mass media के इंटर काउंट कर सकते हो आ आप लिकता हूं मैं कर से तरी से यह सर्विस्यस क्या कर रहा हुआ रही सर्विसे दगो अलग-अलग लेवलेश पर हो सकते हैं अमसर्विस अलग-लग लेवल पर कौन्वी हम लोग किसी इंडेस्री को स्य obst disciplined कभी हम किसी 88 में लोगोंको सर्विस देशक्ते मतलब एक दो इंसानों को service दे सकते हैं इंसानों में भी आप बोल सकते हो कि यार कभी हम लोग क्या कर ले हम लोग ना एक ऐसी service देने जा रहे हैं जहां पर ज्यादा लोगों की जरुवत नहीं है वो low order service है लेकिन कहीं पर हम लोग क्या करते हैं bulk order service करते हैं, large amount of services required होती है, अब ये सारी सीज़ें क्या कैसे हैं, एक बार समझते हैं, जैसे कि मान लोग, हम लोग, मान लोग कि आप एक professional हो, है न, professional person हो, जो कि साल के अंत में अपना ITR फाइल करता है, है न, income tax return फाइल करता है, अब ये income tax return यू तो आप खुद भी कर सकते हो है न, government ने बहुत सारे ऐसे बिल्कुल friendly websites बना दी हैं कि आप खुद भी कर सकते हो, बट इंस्टिल बहुत सारे लोग क्या करते हैं, किसी एक particular accountant पर निरभर होते हैं, है न, वो accountant आपके बिहाफ पर आपका income tax return फाइल करता है, in turn वो accountant आप से क्या लेता है, पैसे लेता है, क् जो कि उसने अपना knowledge, अपना दिमाख लगा के आपका ITR फाइल किया है, बात समझ में आ रही है न, तो ऐसे अगर चीजों को हम लोग देखें, तो हम लोग बोल सकते हैं, यह तो low order services है, यह तो एक एक बंदे को ऐसा ही connect कर लेगा, लेकिन अगर मानलों कि वो एक बड़ी firm company बन जाए, एक accounting company बन जाए, जो कि बड़े-बड़े companies के accounts handle करती है, जहां पर आपकी salary पूरे साल भर में मानलों कितना कमा लेते होगे, पांच लाग, दस लाग, बंदरा, बीस, पचीस, तीस, कितना कमा लेते होगे, companies जो होती है, वो अर्बों, खर्बों में कमा रही हैं, अगर इतनी बड़ी company हैं, तो उनका profit and loss statement के साथ-साथ, उनका final auditing भी तो होगा, उसके लिए आपको क्या चाहिए, chartered accountant चाहिए, तो खूब सारे chartered accountant, खूब सारे accountants, इन सब लोगों ने मिलके एक बड़ी company बना दी, अब ये बड़ी company कमश कम ऐसे, छोटी-छोटे, पता न हजारों कमपनियों के ऐसे ही accounts को deal करता है, अब ये क्या होगा है, ये large quantity order में देख रहा है, तो इसी तरीके से हम लोग इसको low order service और इसको high order service में distinct कर सकते है, services, services का मतलब क्या है, services का मतलब है, कि आप एक प्रकार का कोई भी intangible चीज, जो की आपके problem का solution दे रही है, उसको पाने के लिए उसके against में आप payment कर रहे हो, वो ही है, अब यहाँ पर जैसा मैंने बताए कि ये दो types के हैं, कौन-कौन सा, एक low order service है, और एक high order service है, आप इसको बहुत basically अपने अपने सिर्फ knowledge और expertise से इसको बता सकते हो, जैसे कि आप जैसे मैंने तो एक तो accountant का नाम दे दिया है न, local accountant, और एक क्या है, accounting firm है, ये क्या है, he is dealing with 10 people's account, और they are dealing with thousands of companies है न, यहाँ पर जब भी आप किसी local जगहां पर जाते हो न, तो आपको हमेशा छोटे के कमरे के doctors दिखते हैं, मतलब कि उन्होंने अपना dispensary खोल रखा होता है, है न, doctors with dispensary होता है कि नहीं होता है, आप इनकी fees किती देते होगे, इनकी fees होती होगी, मुश्किल से 100 रुपए, है न, या तो fees भी नहीं लेते हैं, ये लोग तो, आपको सीधे, आप problem बता होगे, आपको दवा के पत्ते काट के देते हैं, कि ये लोग दो खोराक ये खा लेना, दो टेबलेट ये खा लेना, ये हो गया आपके देड़स हो रुपए, है न, वैसे कुछ ले लेते हैं, उसमें दवा भी देते हैं वो लोग, और यही चीज यहां पर आते हो तो hospitals, hospitals के अंदर में आपको specialist, specialized doctors मिलते हैं आपको, है न, operation theaters मिलता है आपको, और इसके साथ साथ, आपका जितना भी, ये आपका x-ray, या फिर आपका blood sample, ये सब किस categories में आएगा, ये सब बड़े categories में, high order, ये लोग तो पता नहीं कितने लोग को एक साथ treat करते होंगे, है न, तो वैसी चीज़ है, आप बिल्कुल बहुत ही easily इन services को distinct कर सकते हो, यहां पर जैसे कि आप example दे सकते हो, लालपात lab का, है न, लालपात lab क्या होता है, हर जगह है, वो तो chain वाले में भी दे सकते हो, कि chain stores में लालपात lab भी हो, health sector में आपको chain facility दे रहा है, कि आप किसी भी जगहां पर हो, वो आपका blood sample घर पर collect करने आएगा, और आज के जबाने में, जब भी हम लोग services के नाम पर low order services की बात करते हैं, और जब भी retailers की बात करते तो आज के time पर कुछ नए examples अगर आपको लिखने हैं, तो आप उसमें ये सब चीजे भी जरूर से लिखो, आप लिखो इसमें, retail में, यहाँ पर आप example में लिखो अच्छे से, कि आज के time पर जो door services हैं, वो door services बहुत ही ज़ादा उपर उठके आग चुकी हैं, यह services के यहाँ पर आपको क्या मिल रहा है, ब्लिंकेट, ब्लिंकेट, जेप्टो, स्वीगी, जुमेटो को क्यों छोड़ना, यह सब क्या है, डो retail services हैं, आपके घर तक आके समान पुचा के जाएंगे भीए यह यह लोग, और similarly ऐसे बहुत सारे, ऐसे बहुत सारे आपके services भी मिलेंगे, जो कि आपको door-to-door service देते हैं, door-to-door services देते हैं, यह door-to-door services में क्या होता है, आप लोगों ने आज कल एक नया सुनाए गया, एक पता नहीं यार, घर वाले मंगाते हैं, मुरे को पता नहीं है, एक है yes madam है, मेरे को exactly नहीं पता है, या फिर सबसे बढ़ी है, yes madam आपको नहीं पता हो, इसको नहीं लिखते हैं, यह छोटी company है अभी भई, थोड़ी बढ़ी हो जाएगी तब इसका example देंगे आपको, क्या हो गया, नीचे जा, हाँ, आपको यहाँ पर लिखता हूँ, urban company, यह क्या है भई, यह आपको घर पर आके आपको बोलना है कि यार मेरा bathroom बहुत गंदा हो गया, यार कौन साफ करेगा, इसके लिए तो किसी को पकड़ना पड़ेगा, उसको 100 रुपर देने पड़ेंगे, urban company बाई, मेरे पास पूरा machine भी है गिसने वाला, सब कुछ एकदम चमका के बिल्कुल नया कर दूँगा आप बताओ मेरे को 5 रुपर लुगा, bathroom बिल्कुल नया करके दूँगा, आप बोलोगे आओ भाई, urban company एप है, एप से बुक करोगे, आपको बाल कटाने का मनने लेकिन बाहर नहीं जाने का मनने, अरे एप है, urban company भेजेगा ना आपको, तारी कि सारी services क्या करेगा आपके घ क्या है, छोटे services हैं, लेकिन इनका example आप किसमें लिखोगे, high order services में लिखोगे, इनको daily basis पर कम से कम नहीं तो लाखो लोग एप प्रोच करते हैं, और लाखो लोग को ये service deliver कर रहे हैं, अलग-अलग शहरों में गये, है ना, तो इस तरीके से आप थोड़े नए examples लिखोग अन-organized या फिर informal sector है, ये क्या कह रहा है, ये आपके किताब में नहीं होगा, टेंचन मतलो, informal या अन-organized sectors के जो हैं, यहाँ पर कुछ ऐसे labors होते हैं, जो कि non-skilled हैं, है ना, non-skilled labor क्या करते हैं, ये अगर ये non-skilled labor को service देना सबसे easy काम है भई, है ना, कुछ नहीं समझ मैं है, तो ये non-skilled labor क्या करेंगे, household activities में आपका support करने लगेंगे, household services देने लगेंगे, आपके घर में जाड़ू पोचा का काम करने लगेंगे, है ना, household services यहाँ पर नहीं मिला, तो ये daily wage labor जैसा काम करने लगेंगे, daily wage labor जो होते हैं, है ना, ये daily wage labor ये बहुत बार migrate करते हैं, है ना, तो जितने भी ऐसे non-skilled migratories होते हैं, वो लोग भी शहरों में जागे क्या करते हैं, service ही provide करते हैं, किसी ने छोटी सी गोलगप्पे के दुकान खोल ली, किसी ने चाट की corner खोल ली, या फिर कोई, मतलब इस तरीके से, vendors, auto rickshaw drivers बन गए, तो ये सब क्या है, ये सब unorganized sectors हैं, यहाँ पर आप लिख स सब क्या हैं, unskilled हैं, non-skilled हैं, non-skilled labors जो होते हैं, वो भी प्रकार का service ही देते हैं आपको, ये सब भी service के अंदर ही follow होता है, बस ये कौन से के टेकर ही है, unorganized और informal sector है, तो इस तरीके से मुंबई में एक बहुत ही famous है, डबबा वाला service, डबबा वाला service, हजारों लोगों नहीं है, बठा ऐसा लोग बोलते हैं, लेकिन आज के जवाने पर ये जो unorganized sector है न, government इसके लिए भी बहुत ज़्यादा काम कर रही है, for example, आप लोगों ने, क्या इसका नाम सुना है, क्या इश्रम पोर्टल का नाम सुना है, आज के डेट में अगर मैं आपको बताऊं, ज दिसंबर 2023 के हिसाब से approximately 300 million, 300 million unorganized labor, रजिस्टर डेंस में भई, इन लोगों क्या मिलता है, इन लोगों मिलता है एक unique account number, UAN मिलता है, इस UAN को हम लोग seed कर देते हैं आधार, अब सोचो कि कोई भी scheme apply करना हो, किस शहर में कौन कहां पर कितने wage labor unorganized sector में रह रह रहे हैं, सब कुछ पता है अब हमें, अब हमें ऐसे कोई भी scheme निकालना है, इनके लिए कितना आसान है, इनको unorganized से organized sectors में लेकर आना कितना आसान है, 30 करोड जनता है, जो कि इश्रम पोर् इतने लोग और भी आ चुके होंगे, तो 300 million plus लोग definitely आज के date में होंगे यहाँ पर, है ना, तो इतने सारे लोग registered है वहाँ पर, तो सोचो, अब unorganized sector को भी हम काफी तेजी से यहाँ पर इस sector में लेके आने की बात कर रहे हैं, similarly, अब हमारा जो अगला topic है कि इन tertiary activities में कौन से लोग involved है, लिखता हूँ मैं सीच को, पीपल इंगेज़ इन tertiary activities, कौन है वो लोग कहां से आते हैं ऐसे लोग जो की इस activity में involved है, बताइए बहुत ही बड़ा question है, लेकिन आप देखोगे कि जिस हिसाब से आज के टाइम पर, जो country जादा develop होते रहती है, वहाँ पर आपको tertiary sectors या फिर tertiary activities के लोग जादा मिलेगे, क्यों ऐसा हो सकता है, क्यों ऐसा possible है, आप खुदी सोचो, उसके लिए देखो क्या है, यहाँ पर हम लोगों ने बताए कि भी देखो यहाँ पर आपको क्या क्या चाहिए, यहाँ पर आपको skill चा चाहिए, आपको specialization चाहिए, आपको expertise चाहिए किसी एक field में, यह ना, यह सारी चीजे क्या करेंगी, attracts more money, और हर कोई चाहता है कि मैं इस भीड से लग घट जाओ, यार वो 30 करोड की जनता में कोई भी अपने आपको नहीं देखना चाहता है, वो तो लोग मजबूरी में वहाँ पर कर रहे हैं, क्यों क्योंकि उनके पास किसी चीज़ की expertise नहीं है, specialization नहीं है, उतनी अच्छी white-collar job is all about like, जहां पर जो आप बड़ी-बड़ी MNCs में देखते हैं, बड़ी-बड़ी companies होती है, वहाँ पर लोग laptop के सामने करते रहते हैं, chart बनाते रहते हैं, presentation बनाते रहते हैं, meetings होती रहती है, ऐसे टाइप कि जितने भी service वाले persons हैं, जिनको हम actual में हां सोचते हैं कि हा भी देश में, जैसे जैसे इस country का हम ऐसे बोल सकते हैं, अगर यहां पर हम एक development दिखा देते हैं, और यहां पर बोलते हैं कि भई, यह primary activities या फिर skill देख लेते हैं, तो यहां पर हम लोग हमेशे देखेंगे कि जैसे जैसे यह development बढ़ेगा, लोगों के skills भी बढ़ते जाए हैं यह हमेशा ऐसा होगा, और जितना ज्यादा skill होगा, आप समझों कि यह किसको report कर रहा होगा, यह हमेशा tertiary activities को represent कर रहा होगा, तो जो भी हमारे developed countries हैं, वहां पर आपको जैसे जैसे कोई भी country development के stage पर जाता है, वैसे वैसे वहां का जो primary industry है, primary sector है, primary activity है, वो क्या होता है वो दीरे-दीरे कम होता जाता है, as, development increase, primary activities धीमेदी में होती है, जो manufacturing है, मतलब की secondary industry है, यह भी decent हो जाती है, यह भी कम होती है, क्योंकि ultimately लोगों को क्या बनना है, service person बनना है, अब एक sector देखो अलग से आता है, जहां पर आज के trend ऐसा देखा जाता है, कि जब लोग service करते करते बोर हो जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, service sector से entrepreneurship पर लोग आगे बढ़ रहे हैं, entrepreneurship कोई है, these are the decision makers, और इसको अब हम लोग समझेंगे कि यह जो tertiary sector है, अब धीरे धीरे लोग क्या कर रहे हैं, service sector को अब बोल रहे हैं कि यार boss की गुलामी कौन करेगा, कौन डेली चार गाली सुनेगा, और फिर भी उसी काम में पड़ा रहेगा, कौन सुबह से साम तक वही बिपीटी बनाता रहेगा, इन सब चीजों से अब service से बोर हो चुके हैं लोग, उनके अंदर और भी ज्यादा च्छमता है, वो यार boss क्या, 10 boss ऐसे ही इस्तमालने वो लोग है न, 10 boss को अपने अंडर में काम करा लें, ऐसी इक्षा बहुत सारे लोग की होती होगी न, तो ऐसे लोग क्या करते हैं, अप पर quaternary activities में आएंगे ये लोग, तो अब ये tertiary sector से भी आगे निकलने की बात चल रही है, हाला कि है वो भी एक service sector ही, लेकिन वहाँ पर उससे भी beyond जाने की बात हो रही है, और ये आपको हमेशा दिखता रहेगा, जैसे ऐसे skill आगे बढ़ेगा, tertiary से quaternary, queenery ये सब बढ़ता रहेगा, है ना, तो आप इस चीश को हमेशा ध्यान रखना, ठीक है, ये बात अगर आपको समझ में आ गई, तो हम लोग next जो है, वो पढ़ने कोशिश करते हैं कि कुछ भी, अगर हम लोग एक example के तौर पर लेते हैं, जैसे मानलो हम tourism industry की बात करते हैं, है ना, example क के तौर पर, या फिर सिर्फ tourism activity लिखते हैं, ये कितना बड़ा change ले के आ सकता है, या, यह कि तूरिजम industry आज के टाइम का सबसे बड़ा service sector है, आज के टाइम का सबसे बड़ा service sector है, इससे बड़ा service कोई देने वाला नहीं है, क्यों, क्योंकि ये tourism industry एक नहीं है, tourism activity एक चीज का, मतलब, मतलब एक चीज सिर्फ इसमें नहीं होता है, इसमें आप देखो, chain of hotels, मतलब की accommodation के लिए चाहिए उनको कुछ न कुछ, है ना, chain of restaurants, बनेंगे की नहीं बनेंगे, लोगों को क्या चाहिए, food, chain of retail shops, ये वो chain की बात नहीं हो रही है, है ना, chain मतलब abundance, retail shop, यहाँ पर इनके जो भी daily usage की इनकी जरूरत के समान होते हैं, वो सब बढ़िया चल रहे हैं, है ना, एक ऐसा बड़ा company के, ऐसा बड़ा activities है, जो कि हर साल, लोग कही न कहीं खूमने जाते हैं, और वहाँ की पूरी पूरी economy उससे driven है, comment section मुझे बताओ कि कौन सी country ऐसी है, जिसका सबसे जाधा segment जो है, या सबसे जाधा पैसा उस देश में, टूरिजम की वज़ा से आता है, ऐसे बहुत सारे देश हैं, उनके एक दो के example दे दो आप मुझे बस, तो अब क्या हो रहा है कि धीरे धीरे word का single largest tertiary activity ये बनते जा रहा है, है ना, ये क्या है भई? single largest tertiary activity of the world, है ना, और क्यों हो रहा है, उसके पीछे आप लोग को answer भी पता चल पा रहा है, ठीक है, यहां तक अगर आप लोगों का बात समझ में आ गया, तो फिर इसके business पर एक ही और समझो आप, कि भई, tourism जो है, ये क्यों होता है, अब simple साब, ये तो सिर्फ imagine करके आप लोग समझ सकते हो, देखो, आपको tourism में क्या क्या बढ़िया लगता है, आपको लगता है कि यार, आप कहां चले जाओ, जहां पर आपको कुछ बढ़िया स evidence मिले हैं, बहुत पुरानी शहर का, तो अपनी history को trace करने के लिए आपका interest वहाँ पर create हो जाता है, तो असे बहुत सारी चीजे हैं, आप वहाँ पर जा सकते हो, टूरिजम को कौन कौन सी चीजे हैं, factors कौन कौन सी affect करती हैं, उसको समझते हैं, factors affecting tourism, सबसे पहले, जो आम लोगों की demand है, वो है चुट्टी, चुट्टी मिलेगा तभी तो घूम नहीं जाओगे, चुट्टी नहीं मिलेगा तो घूमोंगे कहां, फिर तो काम ही करते रहोगे सुबह शाम, तो holidays सबसे बढ़ा demand है भई लोगों का, मतलब holidays is all about leisure time, खाली चाहिए भई इनको पक चुके हैं, काम करते करते, तो इनको leisure time चाहिए, सबसे पहला demand तो यह हो जाएगा, इसके बाद आपका एक जो सबसे important है इसके लिए वो आपका transport है, है ना, कैसे जाओगे, पहले के जमाने में तो लोग क्या करते थे, छोटे छोटे दूर पर जाने के लिए भी लोगों को सोचना पड़ता था, कैसे जाएंगे, लेकिन आज के लिए आपको विदेश हो तक जाना है, मुशिल से घंटों में पहुच सकते हो, आप कैसे, आपके पास airways है, तो यहाँ पर आप लिख दो tourism activities से एक और चीज यहीं पर लिख लो, कि एक बह लोगों के tourist attraction का point क्या क्या बन सकता है, यहाँ पर मैं लिखता हूँ, यहाँ पर, सबसे पहला क्या होगा भई, सिंपल सी बात है, सबसे पहले कि आप यह देखना चाहते हो, climate कैसा है, आपको ऐसा लगता होगा कि यार हम लोग ना हमेशा मस्त पहाड़ों के बीच में climate में थंडे जंगों पर जाएं, लेकिन आप यह समझो कि दुनिया की ज्यादा तर जनता जो होती है, वो थंडे प्रदेशों में ही धे रही है, उनके लिए गर्मी को देखना बढ़ा ही जरूरी होता है, क्या बात है, इनके लिए सबसे बेस्ट स्पॉर्ट क्या होता है, Mediterranean Sea वा Climate is all about, मतलब कि हम लोग के लिए भी हम लोग को बर्फ, गिरना, स्नो, फॉली सब देखना है, तो वो भी climatic factor पर ही dependent है, इसके साथ साथ जो आप अगला बोल सकते हैं, वो बोल सकते हैं कि आपको भी चाहिए एक बढ़िया सुन्दर, मनोरम, दृष्य, लैंड्सकेप, जबर Sports, जैसे की, Skiing लिख सकते हो, आप Rafting लिख सकते हो, बंजी जंपिंग करने के लिए लोग कहां कहां चले जाते हैं, पैरागलाइडिंग करने के लिए कहां कहां चले जाते हैं, ये सब चीज़ें आप लिख सकते हो, क्या है, ये सब टूरिजम को ही तो प्रमोट करने के लि किसी के culture से बहुत ज़ता प्रभावित होते हैं ना और उसके culture को enjoy करने के लिए से लोग राजिस्थान जाते हैं वहाँ पर चौकी धानी एक जगह हैं चौकी धानी में लोग बैठते हैं वहाँ पर folk dance देखते हैं नौर्थीस जगहें पर जाते हैं यहाँ पर उनके folk dance देखते हैं वहाँ का religious perspective देखते हैं इन सब चीज़ों के लिए लोग जाया करते हैं तो यहाँ पर आप इस तरीके समझ सकते हो अब यहाँ पर आपका next जो topic आता है वह इसी तरीके साथ है quaternary activities और quaternary activities और quaternary activities और quaternary activities इसमें समझो कि आप बहुत ही simple सा समझो कि quaternary activities ऐसे ऐसे लोग होते हैं जो कि आपके काम को आपके काम को highly professional level पर लिके जाते हैं जैसे कि बहुत बार काम informational based होता है research and development based होता है क्या होता है informational based work या फिर research and development based work आप इसमें किसका example लिख सकते हो आप इसमें लिख सकते हो जैसे कि doctors चार्टर्ड एकाउंटेंट प्रोफेसर्स यह सब किसमें आ रहे हैं आपके quaternity activities में आ रहे हैं क्योंकि अपना दिमाग करचा करते हैं आप कोई बेचीज समझाने के लिए आप कोई बी चीज बताने के लिए information प्रवाइट करने के लिए लोग क्या करते हैं अपना दिमाख लगा के उसको रिसर्च करते हैं काफी घंटे इन्वेस्ट करते हैं तब जाके आपके लिए एक इजी सा चैप्टर बनता है है ना अपनी तारीफ नहीं कर रहा हूं मैं प्रमजिए का मत ऐसा लेकिन यहां पर ऐ ऐसे लोग क्वाटरी अक्टिविटीज में आते हैं ठीक है तो क्वाटरी अक्टिविटीज का मतलब समझ गए आप लोग इसी तरीके से सिमिलरली आपके कुईनरी अक्टिविटीज होती है है ना कुईनरी अक्टिविटीज कुईनरी अक्टिविटीज देखो वो लोग ह होते हैं जो कि decision makers होते हैं बड़े-बड़े जैसे कि आपने CEO देखा होगा CEO किसी भी company का CEO होगा वो क्या करता है decision make करता है कि है ना मतलब ऐसा नहीं कि इसके पास वह proficiency नहीं है यह करता है अपना दिमाग लगाता है सब कुछ करता है रिसर्च करता है सब कुछ पढ़ता है लेकिन अगर कभी decision लेने की बात आती है तो यह आते हैं ऐसे बहुत बड़े पोस्ट पर जैसे मानलो आप लोग डिस्रिक्ट मजिस्ट्रेड बनो गए है ना यहां पर भी आप लोगों क्या लेना पड़ेगा decisions लेना पड़ेगा बहुत बड़े-बड़े decisions लेने पड़ेंगे यहां फिर जो भी policy makers होते हैं जैसे कि cabinet ministers जो होते हैं आपके ऐसी जो भी बड़ी पोस्ट होती है जहां पर आपको यार ऐसा लगे कि यार नहीं अब तो यार यहां पर आर या पार का फैसला है बताओ क्या करना उस जगहें पर कई सारे लोग छोड़ देते हैं काम को है ना तो decision maker है specialist है इसके अलावा consultant policy formulators यह सब इस category में आएंगे किसमें कुईनरी activities में आएंगे तो मोटा मोटा जो कुईनरी activities होते हैं न उनको हम लोग बोलते हैं gold collar professionals यहां पर लिखना आप इनको क्या नाम देते हैं हम लोग gold collar professionals आई होव आपको यह बात समझ में आई होगी इसी तरीके साना अपने पास और भी बहुत सारी बहुत सारे जौब होते हैं जैसे कि आप बोलो red collar अरे यार आप बोलो red collar red collar कौन होते हैं government employees इनको क्या नाम देते हैं हम लोग red collar job कर रहे हैं इसी तरीके से क्या होते हैं white collar होते है white collar में हम लोग क्या लिख सकते हैं वही जो normal हम लोगों ने देखा भी था कि corporate level के जो employees होते हैं उनको बोल सकते हैं यहां पर blue collar blue collar यह कौन होते हैं आप समझो कि जो हमारे मजदूर होते हैं labor work होता है manual labor जो करते हैं उनको blue collar job बोलते हैं हम लोग हम लोग ने gold collar अलड़ी देख लिया है इसके बाद red हो गया gold हो गया white हो ग्रे है ग्रे कॉलर्ड ग्रे कॉलर कॉन होते हैं ग्रे देखो बीच वाले परसन है एक ऐसे परसन है आप बोल सकते हो कि जिसको की intellectual काम भी करना पड़े और physical काम भी करना पड़े मतलब की देखो वो कभी कभी बिल्कुल decision making काम भी कर सकते हैं या फिर आप ऐसा बोल सकते हो कि लेकिन उनको अपना physical activity भी करना पड़ेगा जैसे blue collar job से जैसे कि nurses का example ले सकते हैं तो यहां पर ऐसा लिख लो कि इनके पास intellectual work भी होता है प्लस physical work भी होता है एक्जांपल के तौर पर यहां पर लिख लेना nurses या फिर flight attendants जो होते हैं देखते हो न आप लोग flight में अगर गए होगे कभी तो उसमें देखते होगे कि वो लोग last में आके आपक अचार हो रहा है उसको भी चुप करा देती है आपकी जो भी जरूरते होंगी वो सब physical activities भी करती है लेकिन उसके साथ-साथ intellectual work English में बात भी करती है आपको पूरा console करती है उनको पूरा उसकी training दी जाती है तो वो किसमें आए ग्रे कॉलर जॉब में इस तरीके से एक और क्य यह क्या है related with women इसके अलामा और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे की और कौन-कौन से है मेरे पास मेरे पास एक है आपके लिए black color job black color तो इसमें लिख नहीं पाहूंगा मैं black pen से किसी और से लिख देता हूं green भी होगा क्या मेरे पास green नहीं है green color job होता है क्या आप लोग पत परपल जो होते हैं वो परपल परपल कहा गया यह रहा है अगर अगर परपल कॉलर जो होते हैं वो आईटी प्रोफेशनल्स होते हैं है ना वो भी ऐसा ही समझ लो कि इसमें आपको blue और white दोनों की जरूद पड़ेगी है ना आईटी प्रोफेशनल्स में similarly इसी तरीके से एक होता है हमारा brown brown जो होता है वो military वालों के लिए होता है ब्राउन इसमें नहीं है तो कोई नहीं किसी और से लिख देते हैं चलो अब common लिख देता हूं मैं यहाँ पर brown brown जो होता है वो military वाले लोग के लिए होता है और साथ में एक open है open caller open caller specifically जो freelancers होते हैं especially वो महिलाएं जो कि घर पर बैठ के आपको freelancing job में help करती हैं उनको बोलते है women with work from home इसको freelancer बोलते हैं हम लोग ऐसा बोल सकते हैं तो ऐसे मोटे मोटे बहुत सारे तरीके हैं आपके लिए एक हमने और क्या बोला था ब्लैक बोला था ना ब्लैक जैसे कि जो coal के लेबर्स होते हैं जो oil petroleum से उठाते हैं ब्लू कॉलर से भी थोड़ा सा और नीचे job है इस होता नहीं है उसको क्लासिफाई करना ही अपने आप में बहुत गलती है ऐसा मुझे बोलना नहीं चाहिए था वैसे ब्लू कॉलर्ड जॉब ब्लू कॉलर से भी आप ब्लैक कॉलर को किसो रिलेट कर सकते हो जो की कोल लेबर्स होते हैं या फिर पेट्रोलियम ओयल लेबर्स या फिर पेट्रोलियम एक्स्ट्रैक्शन जो करते हैं ठीक है तो ये सारे आप एक बार समझ लेना तो इतना ही था आज की लेक्चर में मुझे लगता है कि आप लोग को काफी सारी इंफोर्मेशन मिल गई होगी और जितनी भी चीजे थी हम ल लिस्निगेट वेरी पेशेंटली फ्रेंट्स आशा करता हूं कि आपको जल्दी से ये पूरा सेक्टर समझ में आगया होगा और हम अगले चैप्टर में मिलेंगे और जिसमें हम लोग ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन की पूरी धज्यां उणाएंगे आपके पूरे कि आपके सबसे बड़ी चैप्टर यही है ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन तो उसमें डीटेल से एरवेज, वाटरवेज, सब कुछ डिसकस करेंगे बिल्कुल लेटेस्ट अप्डेशन के साथ में तो बने रहिएगा इन सेशन्स में थैंक्यू वेरी मच फॉर लिसनिग है व्यटे वेज के छोगे बिल्कुल थैंक्यों में वहाज़े बड़ावागता क्याशन के प्सेटि अभी टान सेशन्सित, ट्रावब करेंगे टॉप था चैप्टर लावागता।